जाहिन दोस्तों क्या आ रहे मेर पास यह न काफी सारे मैंने इनको ओर्डर किया इस्पेशली अराउंड 500 यह यह फोन है इवर मैंने ट्वीट भी किया था वहां से भी कुछ सजेशन लिए जो मतलब आपके लिए बैस्ट हो सकते मैंने उसको उठाए थोड़ा खरावे मैंने कर लेना लेकिन अन्बॉक्सिंग को लाइव रिकोर्ड करेंगे पुरा और सच में मैंने इनको लाइक टेस्ट करने के लिए दो दिन लगे इस वीडियो को कम्प्लीट होने में इसको मैंने अलग से टेस्ट करके नोट डाउन किया पहले तब जागे इनमें डिफरेंस एक् पर तो सब्सक्राइब जरूर करना सबसे पहले यह है रियल में बट्स क्लासिक जिन लोगों को इन यह वाले यह फोन नीची और इसका जो प्राइज है वो 300 का मिला भाई मुझे क्योंकि मोटली ना इन यह वाले आते हैं तो कुछ ऐसे भी होने चाहिए जो इन यह वाले न फुल वॉल्यूम पर भी कोई दिक्कत नहीं होती है अवाज वगार फटती नहीं है इसकी और साथ में बेस या ट्रेवल वगारा जो मैंने सारे वर्ड बताया यह थोड़ा क्लासिकल जो आप जाके सट करते हो अपने म्यूजिक प्लेयर में कुछ उस तरीके से मतलब थोड सप्रेशन थोड़ा सा कम लगेगा अगर आप ज्यादा म्यूजिक के शोकीन है ट्रेवल थोड़ा कम लगा मुझे और मैंने जितना उमीद नहीं किया था उससे ज्यादा बेस है इनियर नहीं फिर भी और कोलिंग करते टाइम जो इसका माइक वाला सिस्टेम है नो काफी न मैंने नोटिस किया कि इस रेट में सब्सक्राइब करते हैं यह अट लीस्ट सेफ रहेगा आपके लिए मतलब एक तरीके से हमें कानों का ध्यान रखना पर ज़रूरी होता भाई आखों का भी नहीं तो ऐसे चार हो जाती है आजकल टाइप सी यह फोन की काफी ज्यादा रि इसकी जो बिल्ड वगार रहा है यह आप देखो मतलब 400 के राउंड है बिल्ड क्वालिटी उससे बैटर हो सकती थी क्ले रहा है और साथ में इसमें बहुत तगड़ा फीचर है यह लाइक ना म्यूजिक कैंसिलेशन के साथ आता है आपने नोइस कैंसिलेशन सुनाओगा म् कमेंसिक जिलेशन मतलब इसको मैं एनोट 10 प्रइस में टेस्ट किया इसको मैंने पिकसल 4A में टेस्ट किया आप किसी में भाई ये चलता ही नहीं है तो इसलिए मैंने खाँ म्यूजिक केंसिलेशन पतान इस यूनिट में दिक्का था यह क्या है और टाइप सी वाले में और भी सर्च कर रहा था कुछ खास मिली नहीं रहते हैं जिस पर अच्छी रेटिंग वगारा हो तो इसलिए यह जो मैं बाकी बता रहा हूं ना डॉंगल वगारा कनेट करके आप तो यूज करें तो बैटर रहेगा यह है बोट के एक्स्ट्रा बेस टू तू फाइफ मोडल नमबर है यह टिप्स और यह अच्छा इसके अंदर काफी सारा समान दे रखा है और यह फ्लैट के बले बोट वाले की खाजिया दिया लगी एक तो इसके वायर वाइट एंगल यह मस्त एक दम से सीधा हो जाता है ऐसे मैटल मैटल यूज हुआ हर जैगा साउंड काफी लाउड है लेकिन आप इसको ना अंडर परसेंट पर नहीं सुन सकते एक टी परसेंट तक मैक्सिम सुन सकते उसके बाद आवाजना अजीव सी मतलब हो जाती है बढ़कीली अच्छे से काम कर रहा है इसके अंदर कोई भी ऐसे वोल्यूम आप डाउन करने का और साथ में यह पतन इसके डिजाइन में क्या है जैसे भी है यह पीछे से जो मैटल बिल्ट है यह हलका से काफी देर अगर आप इस कूज करेंगे ना थोड़ा सा अनकमफोटेबल फील हो आपको जैसे यह बाट्स वगारा आते हैं इन में ज्यादा दिक्कत होती है नेक बैंड में फिर भी और बैटर रहता है और वायर वाले में तो आपको ना लेटेंसी की दिक्कत क्योंकि वायर के थ्रू डारेक्ट कनेक्शन होता है अगर किसी भी अच्छे ब्रैंड का लेत है आपका कोई नुक्सान नहीं है तो आप ट्राई कर सकते हैं एन जे बिल का कैसे लिस्ट में नहीं आता ये तो होई नहीं सकता था जे विल सी ओन हंडर एसाई का जो प्राइज है वो है शिक्स डबल लाइन पैकेजिंग सब के अच्छे लगी मुझे जो मैंने बताया बस वही थोड़ा से जब्रोनिक्स वाले का देख के हलका सस्ता लग रहा था तोपी वाली पर नहीं ये भी लग रही है वैसे जे बी एल ये वाले इसके लिए में इतने गऊंगा इन सभी में सबसे बेस्ट क्वालिटी के साउंड इसी का है बेस भी काफी अच्छा है ट्रेव स्रेट में इसके म्यूजिक के साथ मतलब मुझे लगता आप कोई कंप्लेन निकाल पाएंगे सब कुछ काफी अच्छे सा बैलेंस किया हुआ इसलिए मैंने का जब लगे तो सीधी सी बात है बढ़ा इसके अंदर कोई वोल्यूम आप डाउन का ऐसे कुछ नहीं है और साथ आपको इसके वायर वगरा क्वाल्टी से जादा दिक्कत नहीं है तो डेफिनेटल लिन में आपको अगर इसे आप बाय करते हैं तो आपको म्यूजिक से कंफ़ोटेबल है बहुत ज्यादा हलके है लाइट वेट है या कोई मैटल वगरा तो नहीं यूज हुआ है कुछ नह पैकेजिंग के साथ और दो पेर दे रखे इन्होंने ये टिप्स के ये मैटल है उसमें मैगनेट वाला सिस्टम है और ये वाले दो है जो रियल मी और शाओमी के ये दोनों को मैं एक साथ ही आपको बदाता हूं पहले भी एक वीडियो बात किया था बट इसको इस वीडिय ये भी मैटल है दोने में सबसे अच्छी बात ही है कि भाई कंट्रोल वाले पूरे ओप्शन दे रखे वोल्म आप डाउन और ये फिर मेन बटन दोनों की वायर क्वाल्टी सिमिलर टाइप की है और दोनों के दोनों ऐसे उलस्ते निये काफी अच्छी क्वालिटी की वायर क्वाल्टी है और दोनों के अंदर मैगनेट दिया हुआ तो इन दोनों को आप इस तरह से कनेक्ट कर सकते हैं दोनों के अंदर दोनों पहनने में भी मुझे कमफोर्टेबल लगे ऐसी कोई दिक्कत वाली बात देखने में नहीं आई बठाँ ये रियल्मी वाला है ये की क्वाल्टी ज्यादा बहतर सी लगती हलकी सी और जो आपका मतलब जो चम चम टाइप आवाज होती है न वो सब काफी क्लेयर सा लगा मुझे रियल्मी बट्स टू में अदरवाइस कोई ज्यादा फरग नहीं है एक को एल शेप में दे रखा एक स्ट्रेट है तो डेफिन की वाला है सैमसंग का एच सिक्स फोर यह तो बाहर आई चुका है दो पेर ओफ यहां पर वही यह टिप्स मिलते है चार सो के असपास अगर आपको मिलते है डेफिनेटली इसको आप कंसिरे कर सकते हैं मैं इसको काफी टाइम से यूज़ कर रहा हूं काफी लाइट वेट है वायर की क्वालिटी कोई मतलब यहां पर कुछ स्पेशल नहीं है नॉर्मल सी है यह भी आपस में उलच जाते हैं एकदम सिंपल सा लूक है बेस वगरा है इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं काफी अच्छे से बैलेंस किया हुआ सारा कुछ जो इसके अंदर है बट हां अगर आपका बजट चार सो है तो डेफिनेटली इसको आप कंसीरे करो बजट पांसो के आसपास है ना थोड़ा सा तो मैं कहूंगा है रियल मी बट्स टू इससे आपको बैटर एक्स्पिरियंस देगा तो म्यूजिक के मामले का विनर रहा यहां पर जेबील बजट और डिजाइ को मैंने सारी बेस्ट किये इनमें से अगर आप कोई भी लोगे ना यह सारे अच्छा एक्सपिरियंस देटे वर्ट मैंने जो जैसे मिला आपको बता दिया आई होब आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरू करना और मै इनको सही करने को ही करता हूं और आप से मिलता हूं अगली वीडियो में